हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सब? Welcome to easily. तो भाई आज हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं micro economics. Ma'am micro economics में हमने कर लिया था वन कमोडिटी केस और टू कमोडिटी केस में कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम। आज क्या पढ़ेंगे? आज हम consumer equilibrium का एक और अप्रोच यानी कि इंडिफरेंस कर्व अप्रोच की बात करेंगे। ठीक है जी। तो भाई Class 11 में हो या फिर आप 12 में हो, ठीक है, तो Economics में भाई CBSE ने तो थोड़े से चेंजेस कर रखे हैं, जिसके कारण Class 11 में हमको माइक्रो पढ़ना है और बाकी अदर बोर्ड और स्टेट बोर्ड में क्या है, Class 12 में हमको माइक्रो Economics पढ़नी है। सो, मैं आपका welcome करती हूँ अपने उदय बैच में, जो कि डिजाइन हमने किया है फॉर Class 11 एंड 12 कॉमर्स के लिए, उदय। ठीक है, तो भाई आपको क्या करना है, आपको इजीली ऐप जल्दी से डाउनलोड करना है और उदय बैच को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए, सो that आपको सारी क्लासेस बिल्कुल यहाँ पे मिलती रहे। ओके, सो आज का हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन बन जाता है consumer equilibrium का इंडिफरेंस कर्व अप्रोच। ओके जी, तो भाई सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें ये जानना है कि इंडिफरेंस कर्व होता क्या है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि what is an indifference curve. अब भाई आ, सोनू का बर्थडे, एक एग्जाम्पल ले लें कि भाई सोनू का हैप्पी बर्थडे है। ठीक है, अब सोनू के हैप्पी बर्थडे पे क्या होगा, उसको ना गिफ्ट्स की चॉइसेस मिली। ठीक है, कैसी चॉइसेस मिली, तो उसके जो फादर हैं, जो उनके पापा हैं, उन्होंने उनको चॉइसेस दी कि भाई तू दो टी शर्ट ले ले या फिर दो टी शर्ट और दो जीन्स ले ले, ठीक है, या फिर एक टी शर्ट और तीन जीन्स ले ले, ओके, या फिर चार टी शर्ट्स ले ले और एक जीन्स ले ले। ठीक है, तो इस तरीके से उन्होंने तीन चॉइसेस दी। क्या दी? दो टी शर्ट दो जीन्स, एक शर्ट तीन जीन्स, या फिर चार टी शर्ट एक जीन्स। अब वो सोच में पड़ गया सोनू, क्या हुआ, सोच रहा है कि what to do. अब उसे करनी है क्या, डिसीजन मेकिंग, कि उसको अपने बर्थडे पे क्या चाहिए। उसको टू शर्ट टू जीन्स चाहिए, वन शर्ट थ्री जीन्स चाहिए, थ्री फोर शर्ट्स या एक जीन्स चाहिए। ठीक है, तो अब उसके फादर ने ये चॉइसेस दे दी। वो सोच रहा है सोच रहा है सोच रहा है भाई क्या करें, लेकिन ये चारों ही, सॉरी जो तीनों ही चॉइसेस उसके पास है वो उसको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन दे रही है। क्या दे रही है? Same level of satisfaction.
तो उसने क्या बोला, पापा आप कुछ भी दिला दो, पापा आप कुछ भी दिला लो, सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिल रहा है और वो इनडिफरेंट है। वो क्या है? इनडिफरेंट। तो यहीं से ये चीज जो है वो आई, क्या आई? इंडिफरेंस कर्व। ठीक है, तो भाई कोई भी ऐसी चॉइसेस जो आपको सेम सेटिस्फैक्शन दे, ठीक है, बंडल ऑफ गुड्स जो आपको सेम सेटिस्फैक्शन दे, उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? इंडिफरेंस कर्व से रिप्रेजेंट करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या है हमारा इंडिफरेंस कर्व का डेफिनेशन। भाई इंडिफरेंस कर्व क्या कह रहा है? डैश रिप्रेजेंटेशन। तो यहाँ हम देख सकते हैं एक इंडिफरेंस कर्व हमारे सामने, तो ये क्या है भाई? ये एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। क्या है? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। ग्राफ में हमको दिखाई पड़ेगा, ग्राफ हम बनाते हैं इसका, ये एक पिक्चरल या फिर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है किसका? Various combination of two goods. दो गुड, गुड वाई ले लिया हमने एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में, और गुड एक्स ले लिया एक्स एक्सिस में। कई बार यहाँ पे इसको गुड वन और गुड टू से भी बोल सकते हैं आप, कई बुक्स में इसको गुड टू बोल देते हैं और इसको गुड वन बोलते हैं। तो possible combination of two goods है, ठीक है, गुड वन और गुड टू बोलो, गुड एक्स या गुड वाई बोलिए। Gives you same level of satisfaction, आपको सेटिस्फैक्शन जो है बिल्कुल सेम मिलेगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं यूटिलिटी। तो आपको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन या यूटिलिटी मिलेगी इन टू कॉम्बिनेशन से, और आपका dash preferences for various combination of goods, आपके जो प्रेफरेंस है आप इनडिफरेंट प्रेफरेंसेस है, क्या है आपके? इनडिफरेंट प्रेफरेंसेस हैं, indifferent preferences for various combination, कोई भी दे दो। अब यहाँ पे देखिए जो कॉम्बिनेशंस हैं, यहाँ पे कौन कौन से कॉम्बिनेशंस लिखे हुए हैं, A B C D combinations. अगर मैं बोलूं आपको ए से भी ट्वेंटी यूटिल्स मिल रही है, बी से भी ट्वेंटी यूटिल्स मिल रही है, सी से भी ट्वेंटी यूटिल्स मिल रही है और डी से भी आपको ट्वेंटी यूटिल्स मिल रही है। यानी ए बी सी डी जो भी कॉम्बिनेशन ऑफ गुड्स हैं ये आपको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन दे रहे हैं, तो आप इनडिफरेंट हैं। तो इंडिफरेंस कर्व क्या हो गया भाई? Graphical representation of various combination of two goods gives you, जैसे ये ए बी सी डी, यहाँ पे अगर हम देखें ये जो कॉम्बिनेशन है, वेरियस कॉम्बिनेशंस कौन कौन से हैं, A B C D, two goods give same level of satisfaction या फिर यूटिलिटी जो है ट्वेंटी यूटिल्स मिल रही है, सबसे सेम सेटिस्फैक्शन मिल रहा है हमको ट्वेंटी यूटिल्स का, और हमको कोई भी दे दो, ए दे दो, बी दे दो, सी दे दो, डी, डी, डी दे दो, I am इंडिफरेंट। आई जी बात समझ, पक्का से आई? आई ना? चलो तो थोड़ा और देखते हैं। भाई इसका दूसरा नाम क्या है? जैसे सबके पेट नेम निकनेम होते हैं ना, तो इंडिफरेंस कर्व को हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं आइसो यूटिलिटी कर्व। क्या बोलते हैं? Iso utility curve. आइसो का मतलब क्या होता है? आइसो का मतलब होता है सेम। आइसो का मतलब होता है सेम। तो आइसो यूटिलिटी कर्व को भी हम बोलते हैं क्या है? इंडिफरेंस कर्व। ठीक है, देखने में कैसा है ये कर्व जैसा है, इसका शेप कैसा है? कॉन्वेक्स है। कैसा शेप? कॉन्वेक्स। ठीक है, कॉन्केव किसका शेप था जल्दी से बता दो। कॉन्केव शेप आपने किसका पढ़ा था? कॉन्केव शेप हमने किसका पढ़ा था? कॉन्केव हमने पीपीसी का पढ़ा था। और कॉन्वेक्स हम किसका पढ़ रहे हैं? हम इंडिफरेंस कर्व। इसमें प्रोडक्शन की बात हो रही थी, इसमें प्रोडक्शन की बात हो रही थी, और यहाँ क्या बात होती है? कंजम्पशन की। इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस कंज्यूमर्स के लिए है ना, तो यहाँ तो हम कंज्यूमर्स की बात कर रहे हैं, वहां पे हम कितना प्रोड्यूस कर सकते हैं उसकी बात कर रहे थे। ठीक है, चलिए, तो कंफ्यूज नहीं होना इसलिए एक बार मैंने बता दिया। अब हमको डेफिनेशन समझ में आ गया कि भैया ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है टू और मोर गुड्स, टू गुड्स का कॉम्बिनेशन बहुत सारे हो सकते हैं जो आपको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन दे। तो भाई एक बार इसका हम एक शेड्यूल भी देख लें। क्या देख लें? स्केड्यूल भी देख लेते हैं। तो भैया ये हमारे A B C D possible combination हो गए। अब मेरे पास अगर गुड वन, वन यूनिट है और गुड टू फिफ्टीन, तो कौन सा गुड मैं सैक्रिफाइस करूंगी? ठीक है, अब आपके पास सोचिए, आपके पास यहाँ पे आप बात कर रहे हैं किटकैट, और किटकैट के साथ और कौन सी चॉकलेट ले हम, और, और डेयरी मिल्क की। ठीक है, किटकैट और डेयरी मिल्क की बात चल रही है। वाह भाई वाह, तो हमारा गुड वन हो गया किटकैट और गुड टू हो गया डेयरी मिल्क। गुड वन क्या हो गया? गुड वन, किटकैट हो गया और गुड टू हो गया डेयरी मिल्क। ठीक है, अब क्या हो रहा है, अगर मेरे पास एक किटकैट है और पंद्रह डेयरी मिल्क है, तो मुझे क्या करना है भाई, मुझे किटकैट और चाहिए है ना, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पंद्रह है तो मैं सैक्रिफाइस करूंगी ना डेयरी मिल्क। कितनी सैक्रिफाइस कर ली कि मेरे पास सिर्फ एक ही है, तो दूसरी के लिए मेरी चाह बहुत ज्यादा है, I have a strong strong desire कि मेरे पास और किटकैट आए। तो और किटकैट मेरे पास कैसे आएगी, जब मैं डेयरी मिल्क सैक्रिफाइस करूंगी। और आपको पता है that I am ready to sacrifice Dairy Milk, तो आप मुझसे ज्यादा डेयरी मिल्क लोगे to give one unit of KitKat. तो भाई मैंने कितनी सैक्रिफाइस कर दी, फाइव। फिर मैंने कितनी सैक्रिफाइस करी भाई, अब दो है, तीसरे के लिए कम सैक्रिफाइस होगा ना, चार सैक्रिफाइस।
फिर कितनी सैक्रिफाइस हुई? तीन सैक्रिफाइस हुई, फिर कितनी? दो। तो जैसे जैसे मेरे पास किटकैट की यूनिट बढ़ती जाएगी, मेरा सैक्रिफाइस ऑफ गुड टू जो है वो घटता जा रहा है, ठीक है। तो भाई इसीलिए हम किस तरीके से इंडिफरेंस कर्व ड्रॉ करते हैं, हम इसको नेगेटिवली स्लोप ड्रॉ करते हैं। कैसा ड्रॉ करते हैं हम इसको? Negatively slope from left to right. ये हमने ड्रॉ कर दिया अपना इंडिफरेंस कर्व, ठीक है। अब यहाँ पे कॉम्बिनेशंस कौन-कौन से हैं हमारे पास? कॉम्बिनेशंस की बात करें तो गुड वन हमने कहा लिया है, यहाँ अगर हम गुड वन ले लें और गुड वाई बोल लो या गुड टू बोल लो, एक ही बात है, ये गुड टू हो गया, ठीक है। तो अगर हम बोले ये ए कॉम्बिनेशन, तो ए कॉम्बिनेशन हमारा क्या है? वन यूनिट ऑफ किटकैट और fifteen units of Dairy Milk, ठीक है। ये हो गया हमारा ए कॉम्बिनेशन। बी कॉम्बिनेशन की बात करें तो टू यूनिट्स ऑफ किटकैट और टेन यूनिट्स ऑफ क्या मिल गया हमारे पास? Dairy Milk. सी की बात करें कॉम्बिनेशन तो थ्री कॉमा सिक्स, ठीक है। वैसे ही डी की बात करें तो क्या होगा? फोर कॉमा थ्री, राइट। और यहाँ आ गए, अगर ई की बात करें तो हमारे पास फाइव यूनिट्स किसके हैं? हमारे पास किटकैट के हैं और सिर्फ एक यूनिट किसका है? डेयरी मिल्क का है, ठीक है। तो इस तरीके से हम कर्व ड्रॉ करके क्या बता सकते हैं? इंडिफरेंस कर्व। और सब में हमको सेटिस्फैक्शन कितना है? सेटिस्फैक्शन मान लीजिए ट्वेंटी यूटिल्स का मिल रहा है तो ट्वेंटी यूटिल्स मुझे हर कॉम्बिनेशन से मिलेंगे। हर कॉम्बिनेशन से कितना सेटिस्फैक्शन मिल रहा है? हर कॉम्बिनेशन से जल्दी से कमेंट करके बताओ कितना सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। ट्वेंटी यूटिल्स का सेटिस्फैक्शन हर कॉम्बिनेशन से मिल रहा है, ठीक है। इसी को हम आइसो यूटिलिटी या फिर इंडिफरेंस कर्व बोल रहे हैं। आई बात समझ में? चलो तो भाई हमने एक्स एक्सिस में क्या लिया है? एक्स एक्सिस में हमने ले लिया है गुड वन, जिसको हम क्या बोल रहे हैं? हम बोल रहे हैं किट कैट, राइट। और, अ, वाई एक्सिस में हमने लिया है गुड टू, जिसको हम क्या बोल रहे हैं? Dairy milk. क्या बोल रहे हैं? Dairy milk. ये हमारे एग्जाम्पल में, ठीक है। तो देखो जैसे जैसे हम एक एक यूनिट बढ़ा रहे हैं हमारा सैक्रिफाइस जो है वो कम होते जा रहा है, फाइव फोर थ्री टू, ठीक है। चलिए ये बात हुई हमारे इंडिफरेंस कर्व की। अब देखो इंडिफरेंस कर्व के पीछे एक बहुत एक प्रॉपर्टी है बहुत बढ़िया, मोनोटॉनिक प्रेफरेंस। मोनोटॉनिक प्रेफरेंस, ठीक है। इसका क्या मतलब है? मोनोटॉनिक प्रेफरेंस का मतलब जिसपे आधारित है हमारा इंडिफरेंस कर्व। मोनोटॉनिक प्रेफरेंस का मतलब है मोर इज ऑलवेज बेटर, ठीक है। क्या है? मोर इज ऑलवेज बेटर। तो जब आप कोई भी कॉम्बिनेशन लेंगे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूं कि मैं आपको दो किटकैट, दो किटकैट और तीन डेयरी मिल्क देती हूँ, ठीक है? क्या दे रही हूँ? दो किटकैट और तीन डेयरी मिल्क। आप ये लेना पसंद करोगे या फिर तीन किटकैट और चार डेयरी मिल्क लेना पसंद करोगे? तो ऑफ़ कोर्स आप किस कॉम्बिनेशन के साथ जाओगे? आप इस कॉम्बिनेशन के साथ जाओगे। क्यों? क्योंकि भाई इसमें दोनों ही चीज़ें ज़्यादा है है ना? मोर इज़ ऑलवेज बेटर अगर कोई भी हम एक रैशनल पर्सन से पूछें, एक रैशनल पर्सन से पूछे तो वो कॉम्बिनेशन वन और टू में ऑप्शन वन और ऑप्शन टू में से कौन सा लेगा? वो टू लेगा क्योंकि इसमें थ्री और फोर है ना, ज़्यादा है तो ज़्यादा मिलेगा तो ज़्यादा यूटिलिटी अगर ये हमको ट्वेंटी यूटल्स दे रहा है तो पक्का यहाँ से हमको थर्टी यूटल्स मिलेंगे क्योंकि दोनों ही गुड एक एक यूनिट ज़्यादा है हमारे पास, है ना? तो हमको यहाँ से सेटिस्फैक्शन भी ज़्यादा मिलेगा। तो मोनोटॉनिक प्रेफरेंस क्या आता है कि भैया अगर आपको गुड वन या गुड टू या दोनों ही ज़्यादा मिले या उसमें से कोई भी एक सेम हो कांस्टेंट हो और एक ज़्यादा मिले तो आप हमेशा ज़्यादा वाला बंडल ही प्रेफर करोगे। तो चलिए कुछ बंडल्स लिखते हैं ठीक है यहाँ पे? हम क्या करते हैं, हम कुछ बंडल्स लिखते हैं गुड एक्स और गुड वाई के, ठीक है? गुड एक्स और गुड वाई के कुछ बंडल्स लिखते हैं, जैसे कि six three six four six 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 eight ये हो गए। और सिक्स सिक्स के साथ और क्या लिख सकते हैं यहाँ पे? इसको कम करते हैं, चलो थोड़ा। फाइव नाइन फाइव फोर या फाइव एट लिख लिया इसको। Five eight five four five six. और मैं आपको बोलूँ आपको कौन सा कॉम्बिनेशन सबसे अच्छा लगेगा? तो आप बोलोगे सिक्स और एट, क्योंकि ये सभी कॉम्बिनेशन में सबसे ज़्यादा गुड एक्स और गुड वाई इस कॉम्बिनेशन में मिल रहा है तो आप ये सिलेक्ट करोगे, ठीक है? और अगर मेरे पास सिर्फ़ ये ही ऑप्शन हो, ये ऑप्शन ना हो, ठीक है? तो आप कौन सा लोगे? तो देखो सिक्स तो सेम है, हर कॉम्बिनेशन में क्या है, सिक्स सेम है, लेकिन यहाँ पे थ्री फोर और सिक्स, ठीक है? यहाँ सिर्फ़ वाई जो है वो इंक्रीज हो रहा है, तो आप कौन सा कॉम्बिनेशन लोगे? आप ये वाला कॉम्बिनेशन लोगे, ठीक है? अगर ये आपको टेन यूटल्स दे रहा है तो ये आपको फिफ्टीन यूटल्स देगा, और ये आपको हो सकता है ट्वेंटी यूटल्स दे, क्योंकि यहाँ पे वाई जो है वो इंक्रीज कर रहा है, राइट? तो चाहे एक सेम हो और दोनों ज़्यादा, तो इसको हम क्या बोलते हैं? मोनोटोनिक प्रेफरेंस, ठीक है? कि भाई गुड एक्स और वाई दोनों ज़्यादा मिले, या फिर अगर एक्स सेम है तो वाई ज़्यादा मिले, और अगर वाई सेम है तो एक्स ज़्यादा मिले, तो हम वही वाला कॉम्बिनेशन या बंडल लेंगे। उसको हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं मोनोटॉनिक प्रेफरेंस, मोनोटॉनिक प्रेफरेंस, ठीक है। चलिए तो अब बात करते हैं जरा मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन की। तो भाई हमने ये मार्जिनल वर्ड अब बहुत बार पढ़ लिया। पहले हमने marginal rate of transformation, marginal, marginal utility के लिए पढ़ा, फिर मार्जिनल कॉस्ट पढ़ा, फिर मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ा। आज क्या पढ़ रहे हैं? मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। तो मार्जिनल बोलते ही क्या दिमाग में घंटी बजनी चाहिए? क्या घंटी बजनी चाहिए दिमाग में कि भाई मार्जिनल का मतलब होता है वन एडिशनल यूनिट। क्या मतलब होता है? वन एडिशनल यूनिट या फिर एक एक्स्ट्रा यूनिट की बात हो रही है, ठीक है। रेट का मतलब क्या है? जिस रेट में, जिस स्पीड में, जिस स्पीड में हम सब्स्टिट्यूट करेंगे किसको? गुड एक्स को और गुड वाई को। मतलब कौन सा गुड देंगे? अब जो देखो यहाँ पे कौन सा हमारे पास ज्यादा है, कौन सा हमारे पास ज्यादा है? हमारे पास गुड टू या फिर गुड एक्स ज्यादा है। गुड टू बोलो या गुड एक्स बोलो, इसको एक ही, गुड वाई बोलो, एक ही बात है, ठीक है। गुड वाई या फिर गुड टू हमारे पास ज्यादा है ना, गुड वाई या फिर गुड टू हमारे पास क्या है, ज्यादा। तो हम कौन सा गुड सैक्रिफाइस करने वाले हैं? जल्दी सोचो, जल्दी, कौन सा गुड सैक्रिफाइस करके कौन सा गुड मिलेगा? तो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन क्या है? Which good to be sacrifice. चलो जल्दी से आंसर दो, कौन सा गुड सैक्रिफाइस होगा, गुड एक्स या गुड वाई? जो भी मेरे पास ज्यादा है, क्या क्या है भाई, कौन सा गुड हम सैक्रिफाइस करेंगे? जो मेरे पास अबंडेंट में है, जो मेरे पास अबंडेंट में है यानी ज्यादा है, वो गुड सैक्रिफाइस होगा। और हमारे एग्जाम्पल में यहाँ पे गुड टू या फिर गुड वाई जो है वो मेरे पास ज्यादा है, इसीलिए वो सैक्रिफाइस होगा for how many units of good X या फिर गुड वन। तो गुड वन या गुड एक्स के लिए आप कितना, how many units for one extra unit. इसीलिए तो क्या बोल रहे हैं, फॉर वन एक्स्ट्रा यूनिट, इसीलिए ये क्या हो गया, ये हो गया मार्जिनल, ये हो गया marginal rate of substitution to maintain same level of, क्या मेंटेन करने के लिए सैक्रिफाइस करना है भाई हमको, satisfaction, to maintain same level of satisfaction. Her combination से हमको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिले, इसीलिए एक एक्स्ट्रा यूनिट गुड एक्स या गुड वन के लिए हमको गुड टू या फिर गुड वाई जो है वो सैक्रिफाइस करना पड़ेगा, ठीक है। जरा देखते हैं, देखो फर्स्ट वाले कॉम्बिनेशन पे तो कुछ नहीं आएगा डैश, क्योंकि इसके ऊपर का हमको पता नहीं। अब ये फॉर्मूला क्या है भाई, फॉर्मूला एक बार देख लीजिए मैम, बता दीजिए फॉर्मूला क्या है। M R S, marginal rate of substitution क्या होता है, change in गुड वाई बोलो या गुड टू बोलो, जो भी आप बोल रहे हैं बोलिए, good two divided by change in good X या फिर गुड वन, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसको हम लोग सैक्रिफाइस बाय गेन भी बोलते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ लिखा है जो भी गुड सैक्रिफाइस हो रहा है, सैक्रिफाइस और गेन, ये दिख रहा है आपको, इसको हम सैक्रिफाइस और गेन भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए तो अब हम जरा इसको आंसर करते हैं। तो भाई एक एक्स्ट्रा यूनिट गुड वन के लिए हमको कितने units of good two sacrifice करना पड़ रहा है? What is the sacrifice? Sacrifice is 15 minus 10, है ना, 15 माइनस 10 सैक्रिफाइस कर रहे हैं, डिवाइडेड बाय कितने यूनिट्स के लिए, 2 माइनस 1, तो कितना हो गया ये फाइव इज टू वन, यानी एक यूनिट एक्स के लिए या एक यूनिट गुड वन के लिए हमको 5 यूनिट्स ऑफ गुड टू जो है वो सैक्रिफाइस करना पड़ रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट की बात करूं, नेक्स्ट क्या हुआ, अब मेरे पास यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा यूनिट के लिए हमको कितने सैक्रिफाइस करना पड़ रहा है, 4 units of good two sacrifice करना पड़ रहा है एक यूनिट के लिए, फिर 3 यूनिट सैक्रिफाइस कर रहे हैं, फिर 2 यूनिट सैक्रिफाइस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, एमआरएस जो है वो फॉल कर रहा है। एमआरएस क्या हो रहा है, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन जो है वो फॉल कर रहा है, इसीलिए ये कौन से शेप का होगा, ये कॉन्वेक्स होगा फ्रॉम ओरिजिन, ठीक है, कॉन्वेक्स शेप का होगा और नेगेटिवली स्लोप्ड होगा, ठीक है। तो हमारा इंडिफरेंस कर्व जो है वो कॉन्वेक्स और नेगेटिवली स्लोप होगा, कॉन्वेक्स और नेगेटिवली स्लोप कर्व होगा। आगे बात समझ, तो मैम एक बार जल्दी से ना ड्रॉ करके दिखा दीजिए कि हम कैसा ड्रॉ करें। बिल्कुल ये देखो, ये हो गया हमारा इंडिफरेंस कर्व, ये हो गया ना हमारा इंडिफरेंस कर्व, ठीक है। तो ना तो ये एक्स एक्सिस को टच करता है, ना ये वाई एक्सिस को टच करता है, ठीक है, ना ये एक्स एक्सिस को टच करता है, ना ये वाई एक्सिस को टच करता है, लेकिन कैसे बनता है, नेगेटिवली स्लोपिंग कर्व बनता है। कैसा कर्व बनता है, negatively sloping curve from left to right. थोड़ा सा इसको यहाँ से इरेज कर देते हैं, क्लीन दिखेगा, ठीक है। चलो, तो ये हो गया हमारा इंडिफरेंस कर्व आईसी, आईसी वन भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे जितने भी कॉम्बिनेशंस होंगे ए बी सी डी, सारे कॉम्बिनेशंस हमको सेम यूटिलिटी देंगे, ठीक है। और देखो यहाँ पे ये ये अगर हम ड्रॉ करके देखते हैं तो एक यूनिट एक्स के लिए, ये हमको एक यूनिट, वन यूनिट के लिए इतना सा सैक्रिफाइस कर रहे हैं और कितना ज्यादा वाई सैक्रिफाइस करना पड़ रहा है या फिर गुड टू। तो ये चेंज इन गुड टू देखिए और चेंज इन गुड वन देखिए। तो चेंज इन गुड टू जो है हमारा वो बड़ा है चेंज इन गुड वन से, यानी सैक्रिफाइस हम कौन सा गुड ज्यादा कर रहे हैं, हम सैक्रिफाइस गुड टू ज्यादा कर रहे हैं। और जैसे जैसे हम नीचे की तरफ बढ़ेंगे हमारा सैक्रिफाइस जो है वो क्या होगा, वो कम होते जाएगा। सैक्रिफाइस कम क्या हो रहा है, कम होते जा रहा है, ठीक है। और हमको एक एक एक्स्ट्रा यूनिट के लिए कम सैक्रिफाइस करना पड़ रहा है, ठीक। तो चलिए ये बात हो गई हमारी मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन की। वो क्या है, वो स्लोप ऑफ इंडिफरेंस कर्व है। क्या है, स्लोप ऑफ इंडिफरेंस कर्व। चलो तो नेक्स्ट बात किसकी है, अब बात आएगी प्रॉपर्टीज ऑफ इंडिफरेंस कर्व। क्या क्या प्रॉपर्टीज है इंडिफरेंस कर्व की, तो जल्दी से जान लेते हैं। सबसे पहली इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या है, dash indifference curve represents dash level of satisfaction. भाई देखिए जितना हायर इंडिफरेंस कर्व होगा वो उतना हायर लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन देगा, ठीक है। मैम ड्रॉ करके बताइए, ऐसे तो नहीं समझ में आएगा। बिल्कुल जी, ड्रॉ तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। ये, ये तो हमने क्या लेना है, यहाँ हम ले लेते हैं गुड वाई, ये हो गई हमारी वाई एक्सिस, ये हो गई हमारी एक्स एक्सिस, यहाँ हम ले लेते हैं गुड एक्स, ठीक है। ये हो गया हमारा ओरिजिन। हम दो इंडिफरेंस कर्व ड्रॉ करते हैं। क्या करेंगे, दो इंडिफरेंस कर्व हम ड्रॉ करते हैं और उनसे इस प्रॉपर्टी को हम समझेंगे। तो ये हो गया हमारा IC1 और एक हम IC2 draw कर लेते हैं। क्या ड्रॉ करेंगे, IC2। तो ये हमने क्या किया, हमने उसके ऊपर ड्रॉ कर दिया। ये हो गया हमारा IC2। अब देखो एक आर्बिट्री यहाँ पे एक कॉम्बिनेशन लिया, ठीक है, इसको हम यहाँ डाल देते हैं। भाई मुझे ये लग रहा है कि ये थ्री यूनिट्स ऑफ वाई और टू यूनिट्स ऑफ एक्स है। अब इसके ऊपर, ठीक ऊपर कोई कॉम्बिनेशन लें तो ये आएगा, ठीक है। तो ये क्या लग रहा है, ये मुझे फोर यूनिट्स ऑफ वाई और थ्री यूनिट्स ऑफ एक्स लग रहा है। तो कौन सा ज्यादा है भैया, ये वाले कॉम्बिनेशन ज्यादा है ना। IC1 हमको क्या दे रहा है, IC1 हमको टू एक्स और थ्री वाई दे रहा है, और IC2 क्या दे रहा है, वो हमें थ्री एक्स और फोर वाई दे रहा है। तो सेटिस्फैक्शन किसमें ज्यादा होगी, यूटिलिटी किसमें ज्यादा होगी, बताओ बताओ, यूटिलिटी किसमें ज्यादा मिलेगी? यूटिलिटी हमको IC2 से ज्यादा मिलेगी। अगर ये हमको थर्टी यूटिल्स दे रहा है तो IC2 से हमको फोर्टी यूटिल्स मिलेगा, ठीक है। तो ये आई बात समझ में।
तो इंडिफरेंस कर्व क्या है? Higher indifference curve gives higher level of satisfaction या फिर यूटिलिटी ज्यादा मिलेगी। और इससे ऊपर इंडिफरेंस कर्व होगा तो और ज्यादा सेटिस्फैक्शन मिलेगा। मतलब IC1 से हमको IC2 जो है वो सेटिस्फैक्शन ज्यादा देगा। ठीक, आगे चलें, पहली प्रॉपर्टी समझ गए हम। नेक्स्ट क्या है? The slope of indifference curve is, slope क्या है? नेगेटिवली स्लोप है ना। क्या है इंडिफरेंस कर्व का slope? The slope of indifference curve is negatively sloped, negatively slope from left to right. ठीक है, और शेप कैसा है? शेप के बारे में भी बात करेंगे अभी हम। तो ड्रॉ करके दिखाइए मैम, बिना ड्रॉ किए तो हम नहीं मानेंगे। तो again I will be drawing one IC for you. ये हो गया मेरा गुड वाई, ये ओरिजिन, और ये हो गया गुड एक्स, ये हो गया मेरा एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस। ठीक है, तो भाई एक मैम इंडिफरेंस कर्व ड्रॉ कर दीजिए, ये हो गया हमारा IC1। तो भैया नेगेटिवली स्लोप किसको बोलते हैं? ये जो नीचे की तरफ गिरता है, लेफ्ट से राइट की तरफ देखो तो ये नेगेटिवली स्लोप यानी इनडायरेक्ट रिलेशन दिखाता है। कैसा रिलेशन दिखाता है? इनडायरेक्ट रिलेशन। इनडायरेक्ट रिलेशन किसके बीच में है यहाँ पे? इनडायरेक्ट रिलेशनशिप हमको किसके बीच में? गुड एक्स और गुड वाई के बीच में। ठीक है, नेगेटिव रिलेशन है ना, कैसा रिलेशन है? इनडायरेक्ट या फिर inverse relation between good X and good Y, यानी कि अगर गुड वाई जो है वो डिक्रीज करेगा तो गुड एक्स जो है वो इंक्रीज करेगा, अगर गुड वाई जो है वो इंक्रीज करेगा तो गुड एक्स जो है वो डिक्रीज करेगा। तो हमारे पास कैसा इनवर्स रिलेशनशिप है, इसीलिए एक चीज बढ़ेगी तो एक घटेगी। तो एक एग्जाम्पल देख लेते हैं कि मानिए ये देखो, यहाँ हमने क्या किया है, ये क्या शो कर रहा है Y1, ये क्या शो कर रहा है Y2। अब देखो अगर हमने Y से Y1 increase किया है तो ये कॉम्बिनेशन A और ये B, तो हमने जब इसको इंक्रीज किया Y से Y1 पे गए हैं, ठीक है, तो हमको क्या करना पड़ा है, हमको कम करना पड़ा है X का ना, X का क्या करना है, X देखो X1 से X2 reduce करना पड़ा, तो इसीलिए हम क्या कह रहे हैं, ये नेगेटिवली स्लोपिंग है, क्योंकि हमको X एक यूनिट एक्स्ट्रा X के लिए, अगर एक एक्स्ट्रा X चाहिए तो Y sacrifice करना पड़ेगा फॉर one unit of X we need to sacrifice, need to sacrifice Y, है ना? तो इसीलिए ये क्या है? ये है नेगेटिव स्लोप। नेक्स्ट चीज देखते हैं, indifference curves are dash to origin. भाई नेक्स्ट क्या बता रहा है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है? ये लोग होते हैं कॉन्वेक्स टू ओरिजिन। कैसे होते हैं? कॉन्वेक्स होते हैं। पीपीसी कैसा था? पीपीसी ऐसा दिखता था, ठीक है। ये क्या था? कॉन्केव टू ओरिजिन था। यहाँ से अगर नजरें जमा के देखेंगे तो ये ऊपर की तरफ ऐसा बल्ज दिखेगा। लेकिन हमारा आईसी कैसा है? इंडिफरेंस कर्व कैसा है? इंडिफरेंस कर्व है, यहाँ पे अगर हम गुड वाई ले लें और यहाँ अगर हम गुड एक्स ले लें, ठीक है, ये हमारी कौन सी एक्सिस है? एक्स एक्सिस है। और अगर हम एक इंडिफरेंस कर्व ड्रॉ करें तो ये है हमारा इंडिफरेंस कर्व आईसी वन। तो ये क्या है? ये कॉन्वेक्स है बेटा, कॉन्वेक्स, ठीक है, अंदर की तरफ आपको मुड़ा हुआ मिलेगा, ठीक है। ये कैसा है शेप इसका? इसका शेप कैसा है? कॉन्वेक्स। अगर यहाँ से देखेंगे तो ये कैसा दिखेगा? कॉन्वेक्स दिखेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करो, स्लोप क्या होता है? स्लोप का क्या नाम है? जल्दी, नेगेटिव तो होता है, इनडायरेक्ट है, नेगेटिव है, इन इसका इनवर्स जो है मतलब होता है। अगर ये सारी बातें तो हमने कर ली, लेकिन लेकिन ठीक है, इनवर्स रिलेशनशिप है, लेकिन स्लोप का नाम क्या है? स्लोप का नाम जल्दी से बता दो, अभी पढ़कर आए हम। स्लोप है marginal rate of substitution. Substitution कई बार भूल से बच्चा party marginal rate of transformation लिख देते हैं, ये गलती नहीं करना, टी नहीं होता, एम आर एस होता है। क्या होता है इसका स्लोप? इसका स्लोप है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। क्या होगा इसका फॉर्मूला भाई? Change in units of good Y divided by change in units of good X, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन को? भाई जो भी सैक्रिफाइसिंग गुड है, जो भी सैक्रिफाइस हो रहा है डिवाइडेड बाय जो भी हमको गुड में गेन हो रहा है, वो हो जाता है हमारा marginal rate of substitution, marginal rate of substitution, ठीक है। एमआरटी किसका स्लोप है?
एम आर टी जो है मार्जिनल वो पीपीसी का स्लोप है, ठीक है? और इंडिफरेंस कर्व का स्लोप क्या है? इंडिफरेंस आईसीज का स्लोप क्या है? मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन, ठीक है? क्या ये फॉलिंग होता है? यस, गिरता है, ठीक है? और एमआरटी क्या होता है? इंक्रीजिंग, एमओसी इंक्रीजिंग, यस ये इंक्रीजिंग होता है, ठीक है? और ये फॉलिंग होता है। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखें, two indifference curve can not intersect each other. तो मैम ने तो आंसर ही बता दिया, two indifference curve can not intersect, intersect, ठीक है, ईच अदर, एक दूसरे को कभी इंटरसेक्ट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि दो indifference curve same level of satisfaction दे ही दे सकते। Two indifference curve, two indifference curve cannot give, cannot give same level of satisfaction. Same level, level of satisfaction जो है वो कभी दे ही नहीं सकते, इसलिए दो इंडिफरेंस कर्व कभी मिल ही नहीं सकते, ठीक है भाई। अगर मैं बोलूं एक इंडिफरेंस कर्व से 20 यूटिल्स मिल रहा है तो दूसरे से या तो 20 से कम या तो 20 से ज्यादा मिलेगा। मैम ड्रॉ करके बताओ, बिल्कुल लो ड्रॉ करके, ठीक है भाई, ड्रॉ करके बताना ही है। तो ये देखो, ये हमने ड्रॉ करी आपकी कौन सी एक्सेस ड्रॉ करी हमने यहाँ पे, ये हो गई हमारी वाई एक्सिस, ये हो गई हमारी एक्स एक्सिस, ये हो गया हमारा, यहाँ हम ले लेंगे गुड वाई और यहाँ आएगा गुड एक्स, ठीक है। तो अब एक इंडिफरेंस कर्व आर्बिट्रेरी में ऐसे ही ड्रॉ करके देखते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आईसी वन। अब इसी को एक बार हम ना इंटरसेक्ट करा के एक और इंडिफरेंस कर्व ड्रॉ करके देख लेते हैं, फिर पता करेंगे कि भैया आईसी इंटरसेक्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ठीक है। तो भाई ये हमने एक और आईसी ड्रॉ कर दिया, ठीक है, ये आईसी टू इसका नाम दे देते हैं। अब ये यहाँ पे कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है जल्दी से बता दो। जी हाँ, यहाँ पे इस पॉइंट पे जहाँ बी लिखा है वो जो है इंटरसेक्ट कर रहा है। अब मैंने बोला था कि मुझे आईसी वन पे और टू पे सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन तो मिल ही नहीं सकता, ठीक है। आपने बोला मैम आईसी वन पे हर पॉइंट पे कोई भी पॉइंट ले लो, रेड कलर का जो हमारा इंडिफरेंस कर्व है उस पे कोई भी आप पॉइंट ले लीजिए, वहाँ पे हमको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। तो आईसी वन पे हमको कितने मिल रहे हैं, हमको ट्वेंटी यूटिल्स मिल रहे हैं, ठीक है। तो अब आईसी टू पे अगर हम ध्यान दें, किस पे ध्यान दें हम, आईसी टू पे अगर ध्यान दें तो भाई वो ट्वेंटी यूटिल्स तो नहीं दे सकता, उसके तो दूसरे कॉम्बिनेशंस है ना। तो अगर आईसी टू हमको 15 यूटिल्स दे रहा है, ठीक है। तो भाई कैसे इंटरसेक्ट करेंगे? नहीं कर सकते। ये क्या होंगे, या तो पैरेलल होंगे या तो नेवर इंटरसेक्टिंग। या तो पैरेलल बनाओ ताकि इंटरसेक्ट करे ही नहीं, और अगर नहीं तो कोई ऐसा कोई ऐसा बनाओ, ठीक है। तो ये दोनों कभी आपस में इंटरसेक्ट या फिर नहीं मिलेंगे, क्योंकि सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन हमको नहीं मिल सकता, ठीक है। चले आगे। तो भाई नेक्स्ट क्या बोल रहा जा रहा है, indifference curve neither touches dash nor touches dash. तो भैया कभी भी ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को टच नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि फिर दोनों कॉम्बिनेशन तो होगा ही नहीं, एक गुड तो जीरो हो जाएगा, एक गुड क्या होगा, जीरो हो जाएगा। अगर हमारे इंडिफरेंस कर्व ने वाई एक्सिस को टच कर लिया तो x इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा, और अगर हमारे इंडिफरेंस कर्व ने एक्स एक्सिस को टच कर लिया तो y इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा। और हमने क्या बोला, ये कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स है, हमको दो गुड्स कंज्यूम करना है, कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स, ठीक है। तो हम जब दोनों गुड कंज्यूम करेंगे तो ये हमारे एक्स और वाई एक्सिस को टच नहीं कर सकता। तो कैसा बनाना है भैया इंडिफरेंस कर्व? कॉन्वेक्स बनाना है जो एक्स और वाई एक्सिस को टच ना करे, ठीक है। तो अगर ये हमारी वाई एक्सिस है, ये हमारी एक्स एक्सिस है, ओरिजिन है, ये कभी भी इंडिफरेंस कर्व हमारा एक्स एक्सिस को और वाई एक्सिस को टच नहीं करेगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, set of indifference curve showing different level of satisfaction. भाई खूब एक इंडिफरेंस एक एक्सिस बनाई हमने, ठीक है। ये हो गया हमारा कोऑर्डिनेट्स, ये हमारा वाई एक्सिस, ये हमारा एक्स एक्सिस, ये ओरिजिन, और यहाँ पे काफी सारे इंडिफरेंस कर्व हैं। क्या है? काफी सारे इंडिफरेंस कर्व्स हैं। तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं जो क्या दे रहे हैं, डिफरेंट लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन दे रहे हैं। क्यों भाई? आईसी वन जो सबसे नीचे है वो तो टेन यूटल्स दे रहा है, ठीक है। जो उसके ऊपर है हायर है इसीलिए ज्यादा देगा, ट्वेंटी यूटल्स देगा। उसके भी ऊपर है वो और ज्यादा देगा, थर्टी यूटल्स देगा। तो भाई इस पूरे सेट को हम क्या बोलते हैं? Set of indifference curve showing different level of satisfaction is called indifference map. क्या बोलते हैं इसको? इंडिफरेंस मैप। कि भैया जितने आपके डिफरेंट डिफरेंट पॉसिबल कॉम्बिनेशन वाले इंडिफरेंस कर्व्स आप ड्रॉ करोगे उन सबको मिला के हम क्या बोलते हैं? इंडिफरेंस मैप, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा नेक्स्ट प्रॉपर्टी, फटाफट से आ जाओ, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या बोल रहा है? Indifference curve can not necessarily dash to each other. जरूरी नहीं है कि पैरेलल ही हो, इंटरसेक्ट भी नहीं करेंगे, एक्स और वाई एक्सिस को टच भी नहीं करेंगे, जरूरी नहीं है कि पैरेलल हो, ठीक है। एक ऐसा, एक ऐसा भी हो सकता है, टच तो नहीं कर रहा है ना एक्स एक्सिस, ठीक है, पैरेलल नहीं है तो ऐसे भी बन सकते हैं, पैरेलल हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। तो ये जो हमारे इंडिफरेंस कर्व्स हैं, जरूरी नहीं है कि एक दूसरे से पैरेलल ही बने, ठीक है, लेकिन एक दूसरे को टच नहीं करेंगे, एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। Indifference curve not necessarily parallel to each other. Junior classes में ना कई सारी बुक में बोल देते हैं कि पैरेलल होते हैं, लेकिन रियलिटी में ये पैरेलल नहीं है, ठीक है। और रियलिटी में दिखते कैसे हैं, दिखते कैसे हैं एक्चुअली ये हमारे जो हैं वो सिर्फ दो एक्सेस में देख रहे हैं ना, हम एक्स वाई प्लेन में देख रहे हैं, हम एक्स वाई प्लेन में देख रहे हैं, इसीलिए ये हमको टू डायमेंशन फिगर दिखते हैं। लेकिन रियलिटी में देखें तो ये थ्री डी में दिखेंगे और ये बैंगल्स के शेप के होते हैं, यानी ऐसे राउंड राउंड शेप के होते हैं, ठीक है, ऐसे राउंड बैंगल शेप के होते हैं। मैम बैंगल थोड़ा सुंदर बना दीजिए, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। तो कैसे दिखते हैं इंडिफरेंस कर्व्स? ऐसे दिखते हैं, ऐसे ऐसे दिखते हैं, ठीक है, बैंगल्स के शेप के। तो हम क्या करते हैं, हम ये वाला पोर्शन जो है वो यूज में नहीं देखते ही नहीं है, क्योंकि हम एक्स वाई प्लेन देख रहे हैं तो हम इंडिफरेंस कर्व को ऐसा देखते हैं। ये हो गया हमारा इंडिफरेंस कर्व, इस तरीके का देखते हैं। लेकिन रियलिटी में क्या है, वो बैंगल शेप का है। कैसा शेप का है? बैंगल शेप का। तो ये हो गई हमारी इंडिफरेंस कर्व की प्रॉपर्टीज। जल्दी जल्दी से एक बार सारी देख लो। Higher indifference curve gives you higher level of satisfaction, ठीक है। स्लोप ऑफ इंडिफरेंस कर्व कैसा है? नेगेटिव स्लोप है, लेफ्ट से राइट अगर आप देखोगे तो नेगेटिवली स्लोप दिखेगा। कॉन्वेक्स होता है फ्रॉम द ओरिजिन, ठीक है, ओरिजिन से हम इसका शेप देखेंगे तो कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन है। जो इसका स्लोप है उसका नाम है marginal rate of substitution. Intersect नहीं होगा, two indifference curve can not intersect each other, ठीक है। Indifference curve neither touches X and Y axis, ये इंडिफरेंस कर्व पैरेलल हो जरूरी नहीं है और ये बैंगल शेप के होते हैं। और एक चीज बता दो ma'am, indifference curve follows monotonic preference. क्या है भाई? Indifference curve Follow monotonic preference, monotonic preference, यानी इसीलिए higher level gives you higher higher level of IC gives you higher level of satisfaction. ठीक है, तो ये हो गई बात हमारी इंडिफरेंस कर्व की, उसके स्लोप की और प्रॉपर्टीज की। तो आज हमने क्या क्या उड़ा दिया, हमने इंडिफरेंस कर्व का डेफिनेशन, उसका मीनिंग समझ लिया, हमने इंडिफरेंस कर्व का स्लोप समझ लिया और हमने प्रॉपर्टीज ऑफ इंडिफरेंस कर्व कर ली। ठीक है, फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। कब क्या पढ़ेंगे, बजट लाइन पढ़ेंगे। Till then learn with smile. और क्या याद रखना है, अगर आपको हमसे मुलाकात करनी है, मिलना है, डाउट पूछना है, ठीक है, तो आपको कहाँ आना पड़ेगा? आपको आना पड़ेगा हमारे ऐप में, जिसका नाम है इजीली, जो आप आराम से इजीली प्ले स्टोर से डाउनलोड करिएगा। याद रखिएगा कि आप अपना लोकेशन ऑन रखें, ठीक है, तो आप इजीली ऐप डाउनलोड कीजिए, वहां पे आपको मिलेगा डाउट सेक्शन, वहां आप अपने डाउट को पिक्चर फॉर्म में या फिर एक लिख कर कैसे भी आप हमसे पूछ सकते हैं। टेलीग्राम के हमारे चैनल्स हैं, टेलीग्राम के कौन से चैनल हैं भाई, आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं Commerce Eazily पर, Commerce Eazily जो कि हमारा यूट्यूब और टेलीग्राम दोनों, यूट्यूब और टेलीग्राम दोनों का चैनल है, Commerce Easily and Science Easily पे, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Till then learn with smile.
Preview.